नमस्कार मैं दिव्यांस बारत द्वाद, सिटी न्यूज मुझाफरपुर में आप सबी दर्सकों का स्वागत है खबरों की ओडागे बढ़ने से पहने नजर डालते हैं आज की कुछ खास सुर्खियों पर हेडलाइन के प्रायोजक है जीनियस क्लासेज SBI भिकनपुरा रूत कान में सामिन पाच्वा अप्राधी गरफ्तार बैंक से लूटे गए मोवाईल और नवद रुपे भी बढ़ा मग अयापुर थाना शेतर के दाधर इलाके में पकड़े गए आधा दर्जन स्मैकियर कुछ ताच के बाद भीजे गए जीन स्रम विवार द्वारा जैपुर से मुक्त कराकर पटना में रखे गए सिनौत के छे बाल स्रमिक पटना से मुजफरपुर आने के क्रम में हुए बिमार और बरंपुरा थाना शेतर के जोरन शपड़ा में महिला का चेन शिनकर भाग रही चोड की लोगों ने खबडे विस्तार से में इस कांड के चार अपड़ादियों को पहले ही गरफतार कर जेल भेज़ चुकी है S.S.P. मनोच कुमार ने बताया कि S.B.I. भिखनपुरा लूट कांड में अब तक पांच अपड़ादियों को गरफतार किया जा चुका है तथा बैंक से लूटी गई 3,41,782 रुपी भी बरामत कर लिया गया है S.P.I. बैंक डगएती कांड में ये पांच वे अभिखन रफतारी की हमन्त कुमार नाम है इसका इसके पास से बैंक रूट के बहुत सारी प्रमान बरामत हुए पुजिसको जैसे वो रिंड कोट जिस पर प्रेट्लिंग लिखा हुआ था रिंड कोट बरामत हुआ है दो अपराधी अलग-अलग गलर के गमचे लपिटे वे थे वो दोनों गमचे भी बरामत हुए हमन्त के शेयर के राशी करिक सौड़े चोदा हजार प्रेट बरामत हुए हुए अभी दो और अपराधी की अभिखतों की ग्रपतारी सेश हुए है इसक्रपतारी के प्रेट बरामान मिल चुका है इसको हम लबस्की टिट्राइल करेंगे ताकि बहुत दूर्पकती से सजादिनास संबब हो पाए हुए है पुर में है जो चार गरपतारिया हो गई है और उसमें अभी तक का अभी तक कि अपना है तीन लाक शार था तीन लाक एक तालिस चार अभी तक है जो बरामत की हो गई है पहर के लिशा चाह लाक पारहजार दूसो तीस रुपे की लूट हुए थी से इसकी राशी है और दो अभी तो कि में अपनारी के उपरामत करने की कुशिश की जाएगी है इसमें से दो से तीन अभी उत हैं जो मास्टर माइंट है उनका है जो गहरा यह आदत रहा है लूप होगारे करने का लेकिन इतनी बड़ी लूट की जो ना जो किया है इन अपराधियों ने पर्थम बार किया अहियाफुर्थाना छेतर के सरसेयद कॉलनी इस्थित एनर आई के घड में डाका աालने में सामिल एक अपराधियों गुरु बार को आप्ने समर्पन कर दिया अहियापूर थाना छेतर के सर सयद कॉलनी में वीते दिने हुई देकाइटी मैमले में एक नाबालिक लड़के ने अपने अधिवक्ता के साथ आत्म समर्पन किया दरसल सर सयद कॉलनी के एक मकान में दिन दहारे महिला को बंधक बना कर देकाइटी किया गया नबालिक लड़के के अधिवक्ता ने बताया कि इस मामले में यह निर्दोस है लेकिन केस में नाम सामिल होने के कारण आज आत्प समर्पन करने आया है अरोप इसके है डगरती का आरोप है और कन्फेस्नल स्टेट्मेंट पे इसका नाम आया है नाम जद अवयुक्त भी नहीं है यह निर्दका अहियापूर्थाना छेतर के दागर महले में पकड़े गए आदा दरजन इस मैकियरो को पुष्टाज के बाद पुलिस ने जेल भिज दिया आदे दरजन काड़ो को अद्विदन हुआ है और सभी में अस्मैक पीने वाले किसे लिपता पाई गई है तो इनके निसान देही पर अलगदी में अस्मैक के दंदक कड़े महला हो या पुरिष्टो जो भी शामिलों में उन पर उतनी करवाई की जाएगगा स्रम बिभाग द्वारा जैपूर से मुक्त कराकर पटना में रखे गए सिलोग के छे बाल स्रमिक गुरुवार को पटना से मुझपरकूर आने के दोरां बिमार हो गए स्रम बिभाग द्वारा जैपूर से मुक्त कराये गए मनियारी थाना के सिलोग गाओ के छे बालक स्रमिक जिने पढ़ने लिखाने के लिए स्रम बिभाग ने पटना के एक विद्याले में रखा था पटना में जल जमाव का संकट उत्पन हो जाने के मदे नजर स्रम बिभाग ने इन बच्चों को उनके पड़िजनों को सौप दी इसी दोरां पटना से इन बच्चों को मुझपरपूर लाने के क्रम में इन बच्चों की तबियत अचानक बिगर गए बिभाग दो बच्चों को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराया गया है जबकि अन बच्चों का घर पड़ ही इलाज कर रहा है दो कि आकर बच्चा को लिए टोए लोग गया और रास्टे में इनका बहुत बेहालत हो गया छे बच्चे हैं जिसमेंस से तीन बच्चे का बहुत बेहालत हो गई टी होंती सकताता है पटना में राजंदर नवियर के पास एक स्कूल है, पच्चे लोगों के लिए लेवर जो पकराता है ना बच्चा, लेवर जो है उसके लिए ही बनाया गया हूँ इसकूल, उसी में था पानी बहरा हुआ है इसकूल में बहुत, पूरे अधा च्छत तक आया हुआ है पानी, तो वहां के जो इंचाल्ज है बताया कि आप अपना बच्चा को ले जाएए, तो यह लोग गया लाने और लाते समय रास्ते में ही बहुत बहालत हो गया हतारी थाना च्छेतर के असमानपुर गाओं में दो पक्षो के बीच हुई मार्पिट में एक पक्ष के तीन लोग घाय लोग है हतारी थाना च्छेतर के असमानपुर गाओं में साधी के विवाद में एक पक्ष के लोगों ने दूसरे पक्ष के लोगों पर धारदार हतियार से हमला कर दिया जिसमें तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गया है सभी घायल को गंभीर अवस्था में SKMCH में भरती कराए गया है जहां एक की हालत गंभीर बनी हुई है घायल के परिजन ने बताया कि सो अवस्था में सभी लोगों पर हतियार से हमला किया गया आठ बजे रात में वो आया गाली गरोज करने लगा उस समय हम पहुंचे हमारे बाबुजी देड़ा पर रहते हैं हम लोग खाना लेके हम दोनों प्रानी हम गए खाना लेके जब गए तो गाली दे रहा था हम टर के उहां से भाग गए आगे कि हम नहीं सुनेंगे ने जगरा होगा तब हमरा पत्नी के साथ रामप्रित राम के लड़का रामप्रित राम सब मिलके इनको बलाव तक भी ठार दिया फिर भी हम आये उस समय भी हम नहीं कुछ बोले तब हमको पिछे से ओकर चारो लड़का पकर के हमको पटो के रोड़ पर पिछने लगा तब हमरा भतीजा आया बचाने हला हुआ के हमरा भतीजा के भी मारने लगा ऐसे मार पिट के समाज आया थोड़ थम कर दिया बोला कि चल कल सुगर इसको हम लोग देखेंगे जो फैंसला होगा उचित करेंगे हम लोग चले गया घाव इक कहानी आठ बजे साड़े आठ बजे के हम लोग घर जाके सो गया हमारे बाबुजी जड़ा पर राते है बारा बजे रात में आके फिर दुबारा जब सब सो गया गावनी सुबद हो गया तब तब जाके इनको मचान पर से खीच के अकत्ता से इनको हाथ कार दिया जो मेड़कल में अवस्थी थी घर्टना का कारण क्या है घर्टना का कारण हम नहीं जानते हैं कि क्या है हम तो इतना ही जानते हैं कि जब से उनको लड़की हमारे बज़ना के साथ गई उसी दीन से हमको बार-बार चिताब ने देता है कि तुमको हम कभी भी मडर करते हैं पूलिस के पास जब रात में ग़ए सारे बारा बजे में इनको लेके पूलिस बोले कि इनको अहलेद गमभीड है हम यहां रिपोर्ट जब तक बनाएंगे तब तक अगर कुछ हो गया तो फिर जीमाबारी हो जाएगा इसलिए आप मेटकर लेके भागिए और उहां से इलाज इनको करवाई है उहां से उपी में सब दरखास करवाके आतावाई अथाना पर हम आने आपको यह फायार हम लिख जो साल इंका लगवाई पंचानव सालू मरा है उपेंदर राम जितेंदर राम नभी इन और हम तो हैं इंदरासन जो हमारे भतीजी है हम लोग को चिलाते चिलाते आई बचाने इनको तो उनको भी मारा बड़ंपूरा थाना छेतर के जूरन छपड़ा में एक महिला से चेन चिन कर भाग रहे चोर को अस्थानिय लोगों ने पकर कर पिटाई की और उसे पुलिस के हवाले कर दिया सहर में इन दिनों उचकों का आतंक फैलता जा रहा है और इसे रोकने में मुजफ़र पुलिस बेसर दिख रही है एक बार फिर एक उचके ने जूरन छपड़ा में एक महिला का सोने का चेन चिन लिया और महिला के चिलाने पर अस्थानिय लोगों ने ख़देर कर चेन चिनने वाले उचके को पकर लिया इसके बाद अस्थानिये लोगों ने सरक पर ही नियाय अपने हिसाब से करने लगे दो दिन पुर्व उचके के साथ जो घटना जूरन छपड़ा में घटी थी उसी की पुर्णा वृति देखने को मिले भीर दोड़ा उचके की बुरी तरीके से मारा गया नगर थाना की पुलिस ने उचके को भीर से बचा कर गिरफतार कर लिया उसके पास से चीनी गई चेम भी बरामत कर महिला के हवाले कर दी गई महिला आरोपला आ रही है कि एक लरका जो है सहर में भीर दोड़ा किये जा रहे है अप्राधियों की पिटाई से अप्राधियों में अप्राध करने को लेकर भय तो नहीं है पर पुलिस के घटना स्थल पर देर से पहुँचने के कारण भीर तोरित न्याय करने लग रही है स्स्पी मनोश कुमार ने इस तरह की घटना को बिल्कुल गलत बताया है दुर्गा पुजा के दौरान गिधी विवस्था बनाय रखने को लेकर नवे डियस्पी ने सहर के सभी थाना धक्षों के साद बैठकी दूर्गा पुजा को लेकर नवा डियस पी ने सहर के सभी थानों के प्रभारी के साथ Еहम बैठक की बैठक के दोरान, पुझा के दोरान होने वाली जाम की समस्या तथा पंडाल की विधी विवस्था पर चर्चा करते हुए नगर डीएस्पी ने कई जरूरी निर्देस दिये डीएस्पी ने बताया कि दुर्गा पुझा को लेकर ये बैठक की है और पूरे सहर की विदी वेवस्था को लेकर कई प्रभारियों को निर्देश दिये गया है और यहां पर वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद जल्दी आजिर होते हैं घर के खुबसूरती बढ़ानी हो तो करें ब्लैक बेरी टाइल्स का उप्योग ब्लैक बेरी टाइल्स के बिहार में एक मात्र जिलर मादुर्गा मार्वल एंड टाइल्स एवं सोनी एंटरप्राइज़ जिटकईया रोड एमाईटी गेट नमबर एक के नज़दी लक्ष्मी चौक बैरिया रोड मुझफ़र पोड़ साथ हजार स्क्वार फेट में बिहार का नमबर वन टाइल्स लाइव डिस्प्लेई जहां पचास से जादा किचें, बाथरों एवं पूजा घर का डिस्प्लेई देखकर पसंद कर सकते हैं मार्बल, टाइस और ग्रेनाइट घर के खुसूरती बढ़ानी हो तो पहुँचे मादुरगा मार्बल एंड टाइस शोरू जहां डिजिटल टाइस, हाई ग्लोस टाइस, 3D टाइस, वाटरप्रूप टाइस, पार्किंग टाइस, एवं लाखा रेड ग्रेनाइट, जेम रोड ग्रेनाइट, पेपर ब्लैक सहीब, कई अन्य कलर, रेंज और साइज में उपलब्द हैं ग्रेनाइट और सेनिटरी जिरो माइल बैरिया रोड के तादर पूल से पुरवस्थित सोनी इंटरप्राइज़ में भी लाइव डिस्पले देखकर अपने घर के कमरे, किचन, बाथरूम और पूजा घर के लिए टाइल्स, मारबल और ग्रेनाइट कर सकते हैं पसंद अभी ये 7000 स्कोर फिट का डिस्पले और लाइव डिस्पले जो लोगों के लिए एक समझना आसान है आप चार पीच टाइल्स दिखा के जो है समझा नहीं सकते हैं किसी को और यहां है कि जो भी कस्टमार आते हैं वो संतूष्ट हो के जाते हैं और इतना रेंज एक ब्लैक लेकिन यहां जो क्वालिटी मिलीगे वो उत्तम क्वालिटी मिलेगे टाइल्स तो सब बेच रहें लेकिन क्वालिटी यह मस्ट है आपके बच्चों के सपनों के बीच नहीं आएगी पैसे की तंगी की कोई वीवार डॉक्टर या बनना चाहते हूं आयाई टियन आपके बच्चों की भी पूरी होगी हर ख्वाहिश उत्तर बिहार के सर्विस्ट्रेश्ट कोचिंग संस्थान जीनियस क्यासेज की टीम में है कोचिंग जगत के दिगज फकैलिटी जिन्होंने दिये हैं हजारों डॉक्टर्स और इंजीनियस ज्यान के मंच पर सब एक समान है विधी का विधान पलट दे वह ब्रम्हास्त्र ज्यान है सिर्फ ज्यान ही आपको आपका हक दिलाता है GTSE आपके बच्चों के सुनेहरे भविशे का प्रथम पराव है या मिल का पत्थर आपके बच्चों में एक नया विश्वास पैदा करेगा IIT, NEET और AIMS जैसी कठिन प्रविश परिक्षाओं की तयारी के लिए आपका यही उत्तम समय है निश्चे, विश्वास, समड़पड और इमांदार प्रयास से हम यानी Genius Classes निखारते हैं आपके बच्चों की दवी प्रतिभा को हर बच्चे में हुनर होता है जरूरत है उसे पहचानने और निखारने की जेए मेंस में 98% आया है इसके लिए मैं जीनियस क्लासे को ठेंक्यू बोलना चाहूंगा एक्टिटी इसने में हिल्प किया और हमिस्ता उन लोग ने मुझे मोटिवेट किया मैं फैमली ने पूरा सपोर्ट किया इसके लिए सबका धनेवार खाना चाहूंगा मेरा नाम अन्षुमार राज है मुझे 95.49% आया है जेए में 2019 में जीनियस क्लासेज में बहुत अच्छी तरह से तैयारी कराए गई थी इसके चलते हैं तरह अच्छे माँस आया है मेरा नाम विधी कुमार है और जेए में 2019 में 94.6% आया है इसके लिए उसके लिए में अपने टीचर्स इस मेनेजमेंट और अपने पेरेंट्स ने भी बहुत सपोर्ट किया मेरा नाम विकास कुमार है और मुझे जेए मेरे नेज prisoner में 94.cre core 3% आया है तो आज ही सोचिए अपने बच्चे के भविश्य के बारे में अधिक जानकारी या अपने बच्चे के कैरियर काउंसलिंग के लिए आईए जीनियस क्लासेज के स्टडी सेंटर, पंकज मार्केट, सरया गंज या मिठनपूरा चौक मुझफरपुर में मुझफरपुर की शान और अपने कलाकृतियों से बॉलिवुट के स्टारों में अपनी पहचान बना चुका बाबा की दुकान लेठी भंडार पिछले पच्चास वर्सों से आपके पसंद का खयाल रखती है यहां से लाह की बहुरानी सेट, बॉलिवुट की स्टार एश्वर्या राय ने अपनी शादी में पहनी थी यहां से राजनीतिक गल्यारों के नाम चीन चहरों की दुलहन भी सजी थी हमारे यहां शादी सेट, बहुरानी सेट, जैमाला सेट, लाह के फैंसी आइटम कुशल कारीगरद्वारा निर्वित कराई जाती है इसके अलावा चूरा सेट, कंप्यूटर चूरा, कुंदन चूरा, वाटर प्रूफ चूरा, शुंदरी तीन बुंदिया, बंग बंगरी, हिंगलू, पात चूरा, जंगली चूरा का भी निर्मान अपनी कारीगरद्वारा कराती है यही नहीं, लाह से बनी, कान का टॉप्स, रिंग, नत, गला का हार, मांग्टी का, पिन, पिन स्टैंड, हाथी, विछिया, ग्लास, करा भी बनाती है तो एक बार हमारे यहां अवश्य पधारे, बाबा की दुकान, लह्टी भंडार, इस्लामपुर, मुजपरपुर हमारा कॉंटेक नंबर है 930862044 हम पढ़ाते नहीं, हम बच्चों में विश्वास जगाते हैं क्राइस्चियोती इंटरनेशनल स्कूल, बेस्ट ऑन CBSC करिकूलम विट को एजुकेशन इस स्कूल में प्रतेक विशेयों के लिए अनुभरी सिक्षकों का सम्मू है विद्यार्थियों को अलग से ट्यूशन पढ़ने की आवश्यकता बिलकुल नहीं है बच्चों को प्रतेक विशेयों के लिए अलग से अतिरिक्त कक्षाईं दी जाती है साइन्स और कंप्यूटर लैब के व्यवस्था के साथ उत्तम खेल कूद के लिए बरासा कैंपस भी है नर्सरी के बच्चों को खेल कूद की विधी से पढ़ाई जाती है केंद्रिये माध्यमिक सिक्षा बोड पर आधारित पाठिक्रम से कक्षा प्ले हाउस वर नर्सरी से अस्टम वर्ग तक ये नामांकन प्रारम है तो नामांकन के लिए तुरन समपर करे हमारा पता है क्राइस्ट जियोती इंटरनेशनल स्कूल धर्मोदय अस्थली माधोपुरसुस्ता मुझाफरपुर आर कॉंटेक नमबस आर 7463-884603 9006877392 8539857777 आपके शहर में खुल गया है किंडर मोशन डान्स एंड एक्टिबिटीज क्लासेज जिसमें इंडिया के फेमस कुरियोगराफर द्वारा परसिक्षित डान्स स्टीचर बच्चों को डिफरेंस फ़र्म में डान्स सिखाते हैं जैसे बॉलीबूड, हिप ओप, कंटेम्टरी, पॉप डान्स सिखाते हैं साथ में एक्टिबिटीज के लिए आर्ट एंड क्राफ्ट विविन तरह की प्रेंटिंग्स और ब्रेंड डव्लप्मेंट से रिलेटेड एक्टिबिटीज सिखाये जाते हैं एकैडमी में एस ग्रूप बॉइस के लिए दो साल से बारा साल एवं गर्ल्स के लिए दो साल से अठारा साल थक है हमारा पता है नियर होटल शिवाम इन मुखरजी लैन मोतीजील मुझदफरपूर और हमारा कॉंटेक्ट नमबर है 9931695198 इसमें दो तरह की चीजों के आम फोकस करता है एक है फिजिकल फुपलेश और दूसरा है और दूसरा है बहुत ज़री है कि बच्चा पर बने ओवरॉल डिविलप्मेंट हो तो यहां पर हम एक तरह से लर्निंग विट्पन भी कहें जबते हैं ब्रेके बाद फिर से अब सभी दर्सों को का स्वागत है पांचवे रूप की पुझा अर्चना के लिए सहर के सभी मंदिरों में भक्तों का ताता लगा रहा वही दूसरी और सहर के सभी पुझा पंडालों में काम को तेजी से पूरा किया जा रहा है हाला कि जिले में लगातार हुई बारिस ने पुझा पंडाल के निर्मान कारे में बाधा उत्पन होने के बार पंडाल निर्मान करने वाले मुझदूरों ने तेजी से अपना कार पूरे करने में जुटे है सरया गंज पंकज मार्केट सिकंदरपूर तथा कल्यानी चौप पुजा समितियों में पंडाल निर्मान को पूरा करने में जुट गई है पुजा समिति के सदस्यों ने बताया कि सब्तमी तक हर हाल में पंडाल निर्मान का कर पूरा कर लिया जाएगा और ये मुर्ती यहां गड़ी वस्थान से पुश्टूर पे मुन्ना जी की हां ये मुर्ती बन रही है मुर्ती लगभग 18 फिट तक की है दुर्गा जी की और संकर जी की सुन लखित की है 46 साल से हम लोग का गार्जयन करते आ रहे हैं आज गार्जयन ने हमें अजक्ष बनाये है परवीन चोधरी में नाम हुआ आज मैया के पुजा में कोई भी तूती न रहे दर्शन करने वाले को कोई भी कटनाई कटनाई न हो उसकी वेवस्ता साती परसत परिवार दिन राज एक करके लगे हुए है दर्शन करने वाले जो हर साल आते है साधी परसत दुर्गा पुजा समिती हालिक अभिननन करती है साथ साथ ये करती है माता का दर्शन के साथ साथ इस वार सूने का खिष्ट महमान को भी रखा गिया है जो दर्शन इस वार कराया जाएगा साथ साथ जो है ये चपन भोग माता का इस्वार लगेगी जो जितना दर्शन करने वाले आएंगे उस शब लोगों को चपन भोग का परसाथ मिलेगा और यहाँ बेवस्ता में परसासकी बेवस्ता भी रहती है पंडाल कैसा बंद रहा है पंडाल एक साथ का मंदिल है उसका रुप दिया जा रहा है जो पंडाल वाले अभी नहीं है वो ही बताएंगे और अंदर में मया का इस बार 18 भुजा दारी के रुप में दरसाय जा रहा है माता इस बार असिरवात दे रहे है कैजित तोरह से बारिस हो रही थी पंडाल मनें के समामें पटनाएं तो काफिर हो गए थी बारिस के कारण हम लोगों को अपना ही दिमाग नहीं काम कर रहा था कि हम लोग क्या करें इंडियन डेलवे कैटरिंग टूरिज्म कॉर्पोरेशन ने विसेश ट्रेंज से मातर सहरे 7000 रुपे में एक व्यक्ति को वैसनो देवी यात्रा कराने का विसेश ओफर सूर किया है अगर आप वैसनो देवी हरी द्वार इसी केस की दर्सन यात्रा करना चाहते है तो अब आपके पास एक मौका है इंडियन डेलवे कैटरिंग टूरिज्म कॉर्पोरेशन लिमिटेट भारत सरकार के द्वारा आस्था सरकिट स्पेशल ट्रेंज चलाने जा रही है जो 22 अक्टूबर को सहरसा से खुल कर खगरिया, बढ़ाणी, समस्तिपूर, दर्भंगा, सितामडी होते हुए मुझापरपूर पहुचेगी तो आपको कटरा माता वैसनो देवी के दर्सन के उपरान खड़ी द्वार रिसिकेश तक का दर्सन कराएगी यह पूरी यात्रा आठ दिन और साथ रातों की होगी, प्रतिवेक्ति किराया 7551 रुपे रखी गई है यह जानकारी IRCTC के छेत्रिय प्रवंधग राजेश कुमार ने दी तर्वर्रों के जाती है, यह पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम सारसा से यह ट्रेन चला रहे है और यह सारसा से होते विजबाएगी, तो यह मुझप्रपुनमी रुखे गी इस पर माता वैश्णो देवी के यात्रा का रहे हैं और यात्रा का जो दिन है वो 15 अक्टूबर को है 15 अक्टूबर को सहरसा से माता वैश्णो देवी के यात्रा के लिए निकले थे यह साथ रात और आठ दिन का प्रैकेज है इसका जो सुल्क है वो 7500 क्यामन रुपय है इस पैकेज में हम लोग कहां कहां घुमाएंगे एक तो वैश्णो देवी माता के दर्शन तो है उसके अलावा हम हरीद्वार में घुमाएंगे और उसके बाद हम रिसी केस घुमाएंगे तो माता वैश्णो देवी, हरीद्वार और इसी केस यह तीनों जगा एक साथ गुमाएंगे और यह ट्रेन इसमें जो क्या-क्या-क्यामन रुपय में जो सुल्दा अपलब है उसमें पहला तो है कि इसमें ट्रेन की टिकेट का खर्च है घुमने-फिरने का खर्च है, खाने का खर्च है जो भी खाना है, सब इसमें फ्री है, इंक्लूड है खाना घुमने का खर्च इसमें इंक्लूड है, घुमने का खर्च रहने का खर्च में इसमें इंक्लूड है तो यह complete package है, इसमें आपको कोई खर्च नहीं है खाना पीरना घुमना रहना सारा कर्च इसमें इंक्लूड है अगर इसको मार्केट के रेट से अगर इसकी तोलना किया जाए तो इस कम से कम साथ उसे आठ गुना सस्ती पैकेज है यह जोगी गौर्वर्मेंट इसको सबस्टिडाइज कर रही है तो इसको साथ साथ गुना सस्ती पैकेज है तो हमारी एक कोशिश है कि आधित साधिक लोग इसका लाव उठाए और यह ट्रेन 15 अक्टूबर को अब उजब पर पोड़ाएगी ठीक है साथ साथ से खुलेगी 15 अक्टूबर को अब तक ऑब टक है जब तक हमारे पास टिकेट एबलबेल है तब तक यह बुकिंग आपको सकते हैं ज़र सेट फुल हो जाएगी उथ दिन भुकिंग लोग यगी और अरटी 400 तो आधिक टिकेट वोग हो चुके है और बुकिंग करने के जो तरीके है एक तो आप ओनलाइन बुकिंग कर सकते हैं नहीं तो हमारे मुझपरपूर में स्टेशन पे प्लेटफार्म नमबर एक पे रिफ्रेश्मेंट रों है वहाँ पे भी आके आप इसके संपट में जानकारी ले सकते हैं और यहाँ भी मुझपरपूर स्टेशन पे बुकिंग करा सकते हैं अपने अपने विचार रखे और उनके संदेशों को याद किया यहां की जो पुलिस भी है सो हम लोग के साथ रहेगी तो हम लोग आगे देखते हैं कि हम लोग क्या कर सकेंगे और आज चुकी रास्पिता महत्मा गांधी ने अहिंसा बताया आज हमारे समाज में बहुत जरूरी है और हमारे जो कुल्फ कुलपती भी आए हैं और बहुत बौधिक स्पीकर्स हैं और हमारा रोटरी क्लब मुझदफरपूर सभी रोटरी क्लब मुझदफरपूर के साथ यह कर रहा है इसमें इनर्वील क्लब भी इंवाइटेड हैं और जो है इसमें सबसे बड़ा योगदान रोटेरियन पास्ट प्रेसिडन रोटेरियन डॉक्र एचन भारदवाज कर रहा कि सलोसित के लावा सारी इंतजाम बातें उन्होंने की इनर्वील क्लब के सदसे द्वारा खबड़ी में बच्चों के बीच वस्त वितरन किया गया क्लब के सदसे ने बताया कि द्वारा गोद लिया गया है समय समय पर क्लब के द्वारा यहां रह रहे अनात बच्चों को अवश्यक वस्तुए उपलब कराती रहती है के बीच कपड़े का वितरन और उनकी जो संचालिका हैं उनको हम लोग फैलिस्टेट किये हैं और समानित किये हैं यह दतगरी हमारा गोल दिया हुआ है और जैसे हमारा इनर्विल का कारिक्राम है कि हम वे ओर्फन फ्री इंडिया बनाना है तो इसी हिसाब से हम इस दतगरी को उनकों लोग होते हैं और गहां जो इखशूख है जो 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 गोल देने के लिए उन उनकों बच्चों को भी दिए जाता है विलावक को और यह हमारा इनर्विल का और पॉल इसे हमारा इनर्विल का यही लख्षा है offered कि हम किसी तरह ते काम से कम बच्चे हमारे अनात यहां भारत में हो और अनात मुट भारत हो आनुधय। स्वक्स्ता अभियान चला कर साथ सफाई भी की स्वक्स्ता या के गांदी चिने बिना हाथियार उठाए अंग्रीजी हुकूमत को घुटने टिकने को मजबूर कर दिया और लास्ट में अंग्रीजो को भाराओ छोड कर जना परा साथ ही गांदी चिने स्वक्स्ता को अभी संदेश दिया पर सदर्थाना पुलिस ने अदालत के आदेस पर एफाई अर्दर्च कर लिया है। पर सदर्थाना पुलिस ने अदालत के आदेस पर एफाई अर्दर्च कर लिया है। पर सदर्थाना पुलिस ने अदालत के आदेस पर एफाई अर्दर्च कर लिखा। और देस की छवी को खराप रिया काज किया है। उसी को लेकर करें मुकता में दज कया था जिसमें फियार दज कर ली गई। और आज के खबरों में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजूर होते हैं कुछ नए खबरों के साथ। तब तक डिजेस सिटी निउस परिवार को जाज़त। नामस्का झाल झाल